फेस टू फेस मुस्लिम महिलाओं के बुर्के पर एक बार फिर से विवाद खड़ा होता दिख रहा है उत्तर पुर्देश के राज्य मंत्री रगुरास सिंग ने बुर्के पर भयान देकर बवाल खड़ा कर दिया हो ऐसा लग रहा है उन्होंने भारत में बुर्के को बैंट करने की मांग सरकार से कर डाली रगुरास सिंग यही नहीं रुके उन्होंने कहा कि बुर्के पर प्रतिबंद लगना चाहिए क्योंकि बुर्के के वेश्ट में आतंगवादी हमारे देश में घुश जाते हैं राजमंत्र के बयान के बाद बिबाद होना भी लाजमी था इस पर लकनों में एदगा के परवक्ता धर्मगुरु मौलाना सुफियान निजामी ने जवाब दिया उन्हों ने जिस तरह से जवाब दिया वो जवाब ये था कि मानसिक्ता लोगों कि घटिया हो गई है, खराब हो गई है, छोटे सोस रखते हैं, उस सोच का नतीजा ये है कि ओची सियासत देखने को मरी है और चर्चा में बने रहना ही है, घटिया मानसिक्ता कि लोग ही इस तरह है कि लिवास को लेकर बयान दे सकते हैं आज फेस टू फेस में जो दुखास मेमान हमारे साथ होने वाले हैं बीजेपी की तरफ से कैप्टन आई सिंग साफ हमारे साथ होंगे तो शाजिया फैजान मुस्लिम स्कॉलर हमारे साथ है आप दोनुम मेमानों का स्वागत है आप लोग फेस टू फेस में बुर्के को लेकर होती सियासत पर बात करें, बहस करें, अपने तर्क रखें, उससे पहले रिपोर्ट के जरीए पूरी खबर आतागबाद को समाप करने के लिए ये बुर्का समाप करना पड़ेगा, ऐसी मेरी भारत सरकार से मांगे यूपी की सियासी फिजाओं में बुर्का एक बार फिर चड़ता दिख रहा है, मुस्लिम महिलाओं के बुर्के को लेकर उत्तर पुर्देश के राजची मत्री रगुरास सिंग ने बयान क्या दिया, एक बार फिर बुर्का सियासत के केंदर में आ गया रगुरास सिंग ने भारत में बुर्के को बैन करने की सरकार से मांग कर डाली, रगुरास सिंग ने अरब देश का जिक करते वे कहा कि बुर्के का सिस्टम वहां से निकला, बुर्के पर प्रतिबंद लगना चाहिए, श्रीलंका में बुर्के पर प्रतिबंद लग चुका नौरंगाबाद में कारिकरम में राज्य मंत्री ठाकुर रगुराज सेंग ने कहा कि मुस्लिम महिलाओं को बुर्के की जरुवत नहीं है देश में बुर्के पर पृतिबंद लगना चाहिए बुर्के की आर में ही तमाम घटनाएं हो रही है बिछले दिनों अलीगर में भी शाहास माल में सीए के विरोत में धन्ना दे रही महिलाओं के बीच में एम्यू का एक का पूर चाहत रखुज गया था ऐसे में कभी भी कोई बड़ी घटना हो सकती है रुगराज सिंप निकाहा के चीन में पिश्ले साल आतंग की हमले के बाद बुर्घ के पर रोग लगा दीकई रही रुगराज सिंप के बयान के बाद अब एक बार फिर से बिबात का जन्म हुआ है वही बीजेपी के निता रुग्राज सिंग का समर्थिन करते दिखाई दे रहे हैं मैंने बुर्के की बेन इसलिए किया है क्योंकि इसमें आतंक वादी घुषते हैं जैसे स्रीलंका में बंद है चाइना में बंद है जापान में बंद है अमेरिका में बंद है ऐसे तमाम कंट्री हैं विस्टो के 207 कंट्रियों के नाम में आपको गिराऊंगा जिसमें केवल मुसलिम कंट्री छोड़के बाकी सब कंट्रियों में लगभग बेन है इसलिए भारत में भी आतंगबाद को समाप करने के लिए ये बुर्खा समाप करना पड़ेगा ऐसी मेरी मैं तो बहुत पहले से गहाँ आप लोगों ने चला अभी था बुर्खा तो अनार्किष्ट लोगों का काम है और बुर्खा ये तो महिलाओ का एक उत्पिण है बुर्खा कभी भी किसी लो के हिसाब चाही ये सरयत के नहीं चाहिए मुस्लिम पक्ष रगुलास सिंग के इस बयान का विरोध कर रहा है राज्यमंत्र के बयान पर मौलाना सुफिया निजामी का जवाब आया इस तरह का बयान देना ऐसे लोगों के लिए कोई नई बात नहीं है ऐसे लोग खटिया और छोटी मानसिक्ता रखने व सियास्त के लिए इस तरीकी के बयाना देते हैं जहां दक बुर्के का तालुक है तो बुर्का मजहब इसलाम में एक पर्दे का लिबास है और हर मुस्लिम महिला पर्दा करने को और अपने आपको इसलामी शियार के अपनाने को इसलामी शियार के मताबिक चलने को फखर और बुर्के को लेकर एक बार फिर सियासत में हल चल है आरोप प्रत्यारूप का दौर चल पड़ा है बहराल एक तरह बेश में सियासी सिगूफा ये तो आने वाला वक्त बताएगा लखनो से चन्रमनी शुक्ला के साथ ब्यूरो रिपोर्ट आर नाइन टीवी उत्तरप्रदेश उत्राखन टौर प्रदेश सरकार में जिम्यदार मंत्री रगुरास सिंग ठाकूर रगुरास सिंग का ये बयान क्या किसी रिसर्ट शोद का हिस्सा है या फिर एक सियासी सिगूफा चर्चा में आने के लिए इसके पीछे वजह क्या है इसी पर आज फेस्ट फेस होने वाला है तो खास मैमान मारे सामने हैं चर्चा के शुरुआत बीजएपी से करने वाले हैं कैप्टन नाइसिंग साहब चर्चा के शुरुआत आप से क्या मानते हैं कोई शोध हुआ कोई रिसर्च हुई जिससे पता चला कि बुर्के के पीछे आतंगवादी होते हैं इसे बैंग किया जाना चाहिए यह पहली मर्तबा नहीं है इससे पहले भी ऐसे बयानात आते रहे हैं देखो ऐसा है कि आपने देखा हो गई कि काफी ऐसी ओक्रवादी और टेरिस घटना हुई है जिसमें बुर्के का प्योग किया गया है बुर्का पहन के अभी थोड़े दिन पहले ही लखनवू के कुछ लोग पकड़े गए थे जो बुर्का पहन के आये तो बुर्का का दुर होना चाहिए किस उसमें लिखा है कि बुर्का होना चाहिए बुर्का हुआ करती थी जब बाहर से जो लोटेरे आता था ही आया करते थे उन से हैं अपनी बहन बेटी Fernbali यहां को बचाने के लिए GREEN बेटियों को देखते थे और गंदी निग हैं डालते थे तो उस मुस्लिम स्कॉलर हमारे साथ हैं, आपके ठीक सामने हैं, वो क्या सोचती हैं, क्या वाकई में ये चिंता है, शाजिया फैजान, नहीं बिर्कुल मैं अपनी बेहन से कहना जाओगा, कि वो अपनी इच्छा से नहीं पहने हैं, सर बुर्खा हमारी शान है, और हम इसे अपने सह पहने हैं, कौन से नहीं पहने हैं, इस पर आप लोग इस पर क्यों बात करते हैं? इसा चलूब तराते हैं उन्होंने कानों एक लड़के से वहां गोली भी चलाई पी लोग मैं कहना चाहूँगा मैं मुस्लिम बहनों का इतना हितासी हूं कि मैंने उनको तीन तलाक से आजादी दिलाई आपने देखा हुआए अब आप मुस्लिम बहनों को दंगा कर रहे हैं मुस्लिम बहने हमारी बहने हैं हम उनका उतना ही ख्याल रखते हैं और बिर्कुल नहीं और यह बुरका जो है ना अब इसका दुरुपयोग होना लगा है अपनी नाकाम साजिसों को देने के लिए बुरका का उप्योग करने लिए गलत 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 सर अब बीजेपी वालों के पास कुछ मुद्दा तो बचा नहीं ठीक है वो किस पे बात करें तीन तलाग पे बात हो गई आप देखिए बहन मेरी अब बुरके पे बात करने है अब गत्मितिया हमारे भी हो रहे हैं अब हुआ है और बोली है लका मेरे जापान में पूरका में तो बनाइए फिर उन से भी अच्छी है वह राजणीती करते हो कही राजनीती नहीं हम बिरकुर किसी के उपर राई नहीं थी कर नहीं करते हम सब का विकास आप आप सोचे हमारे प्रधान मंत्री मानी नरिन मोदी जी जो भी योजना चला रहे चाहे वो रसोई गैस चूला हो या स्वास्त भारत हो तो इतनी योजना है हमने कभी ये कहा कि ये मुसलिम के लिए हमारे लिए मुसलिम अगर उनकी इतनी बेहने हैं ठीक है उन्होंने तीन तला का मुद्दा करवाया तो अब अपनी बेहनों को वो नंगा क्यों करवाना चाहते हैं बुर्खा उदार के हम बलके जो आपको ये पर्दे में कैद रखा है अगर ये लगता है तो आपके समाज को इसके उपर ये बिरकुल संग्यान लेना चाहिए कि इसका दुरुपयोग टेरिस गटनाव हो रहा है कि क्यों और कोई नहीं करता है सर अभी हमारे शाहिन बाग में एक लड़की बुर्खा पहले आगी बिजेपी वाले इतने अनुस लोग है कि वो कभी इस तरह के करत को करी नहीं सकते हैं अभी लड़की पकड़ी यहां पे शाहिन बाग में बुर्खे में वो बीजेपी की थी सर ठीक है और खुले आम जो गोलिया चला रहे जामियों और शाहिन बाग में वो तो बुर्खा नी पहन रखा उन्हें क्यों न बुर्खा निकला है और अम पाठी के कारिकत बता हो बताव में यह कहना चाहूंगा यह बुर्खा आज की तारीक क्यों कुछ आप ना इससे बाहरा आई थी नहीं होने लगा है और बहुत चाहिए सारो जार चाहिए उन्हें शिच्छा चाहिए बहुत कुछ चाहिए और ए अगर किसी को टेरिस्ट बनके आना ही होगा तो वो साड़ी पैन के गूंगट लगा कि आ जाएगा उसमें क्या प्राब्लम है बताइए नीज आप दूसरे गंट्रियों पर मत जाएए ना दूसरे कंट्रियों तो कहां से कहां निकल गए आप देखी उनको जाए ना फूरा बात में आगे है आप इस तीज को ना कहें क्योंकि ये जो आपको हो सकता है कि मौलाना ने पहले सिखा के मैंने जिक्र किया इस प्रोग्राम में कि यह किसी रिसर्च का हिस्सा तो नहीं है यह अक्सर सुरक्षा एजंसियों के हवाले से ऐसी चीज़ें आती हैं कि आतंकी या इस तरह से फसादी तत्व होते हैं वो ऐसी चीज़ों का सहरा लेते हैं लेकिन ऐसा कहीं कहा किसी बुर्के का हो गुंगट का हो वो लिया जाता रहा है और यह तो चोर हो लुटे रहे हो बदमास हो हर कोई लेता है लेकिन जो जिम्मा एजिंसियों का है सुरक्ष्य एजिंसियों का है वो बताएंगे कि हां वाकई में गलत इस्तेमाल बुर्के का हो रहा है गुंगट का हो र रखता है नहीं रोतेला जी मैं कहना चाहूंगा जब देश की सिकूर्टी पर अगर कोई बात आ जाती है तो यह पहले काफी बार एक बार नहीं काफी बार इस तरह की रपोर्टे दी गई है कि बुर्का का दुर्पियोग हो रहा है बुर्का में टैरिस आते हैं और यह तो देश के घातक होने के लिए कोई भी चीज होना चाहिए उस पर बेहन लगना चाहिए तो सर जो बुर्खे में ट्रेरिस आते हैं आप लोग उन्हें क्यों नहीं पकड़ते हैं बिर्कुल पकड़े गए तभी तो हमारी बहने आपकी बहने वहां बैटी शाहिन बाग में तो आपक्यों कर दो क्योंने आते हैं आप आप भी नहीं माग रही है वह सिर्फ कोई नहीं है आज पड़े लिखे लोग आइं सर क्या बात कर रहा अब तो हमारे माननी जो नरिद्बोडी जी है वो हमारे भाई है वो हमारे भाई है वह पर आके हमें माननी परधान मंतरी ने मंच से कितने वार कहा है सब जूट के बीच बुर्के वाली सियासत चिप गई साहब केप्रिन साहब आप तो बहुत पुराने आदमी हैं कई बार इस तरहे की खबरें आती रही हैं सियासी गलियानों से कि बुर्के पर पाबंदी और भी पैंट जिन्स में भी आते हैं आते हैं कि तो बुर्के के अंदर के आतंकी दिखने लग गए पहले से बुर्का एक ऐसा परता है कि जिसमें बुर्कुल समझ में नहीं आता है जासिट में पहचा लिया जाएगा साड़ी पहनेगा उसमें भी पहचा लिया जाएगा अगर यह लगता है देश के लिए बुर्का खत्रा है इस देश की संसत को कानून बन जाता वे इंकभ ने थी लेकिन आज आप अधूरी तयारी के साथ आए लग रहा है लिए काम भी शुरू हो जाता है रोतेला जी हमने सीमा पे रहे हम खुद बता रहे हैं कि 20 लोग हमने खुद बुरका में पकड़े थे जो पाकिस्तान से आये हुए थे ठीक है ना अब इस बात का कैसे यकीन बन लें उत्तर के नहीं वो पूरा रिकॉर्ट है वो फाइल है सब कुछ है वो अफ़ारी वार्वली नहीं करी जाती यह आपको यह बताना पड़ेगा और जो आईसिंग साब आपको दर्शकों को यह बताना पड़ेगा जिन मुसलिम भाई बहनों का आप जिक्र कर रहे हैं उनको आपको यह समझाना पड़ेगा आप कहरें रिपोर्ट सारवजनिक नहीं की जा सकती है आप मत कीजिए किसी भी रिपोर्ट को सारवजनिक अगर वो देश की सुरक्षा को लेकर है अगर आपको लगता है कि उससे भरोसे में कैसे लीजिएगा नी भरोसे में उसको उनको बताया जाएगा और भी मैं कहता हूँ कि हमारे जो मुस्लिम धर्मगुरु है उनको जब इस चीज पर अगर इतना गलट लग रहा है तो आप इसका दुरूपियों क्यों करवा रहे हैं आप पर कशा रभी कूं जा रहे हैं तो यह भी इन को जा रहे हैं तो हुए सर्कार का काम है न असरण कर वो 아ि मंत्री ने कहां बंद होना चाहिए बुर्खे में आए या सारी में आए तो कल को गवर्मेंट इसको ने जा음 फिसान साथ के सरकार का बैया जाए इसको अभी इसको हम नहीं कह सकते कि यह संग्यान में नहीं है साजिया फैजान आपको यह लग रहा है कि जब आपके संग्यान में नहीं होता है कप्डे को लेकर मकान को लेकर स्वास को लेकर तमाम जबाब दहीं है नहीं है रोतेला जी एक जहना सुरक्षा के उपर कैसे द्वाण के आतंग पहन के आ रहा है करको सारी में कोई आतनकी मिलेगा तो क्या आप सारी पें लगा देंगे क्या बताई आप नहीं सकता है ये कपुणो को बेन करने, बुरके को बेन करने, सारी को बेन करने से अच्छा यह है कि हम अपनी सुरक्षा verified को और जो जाचने परखनी की हमारी शै물ी है उसको और अब्रेड करें और अपने system को इतना दुरूस कर देρन जैकेट पहना हो। शेली है उसको और अब्रेट करें और अपने सिस्टम को इतना दुरस कर दें कि चाहे बुरके में हो या साडी में हो चाहे जैकेट पहना हो जमीन के नीचे हो या बाहर हो पकड़ा जाए रहतेला जी मैं आप से कहना चाहूंगा चायना अमेरिका इनकी सिकेटिर dчив ये या हमसे भी बहुत आगे है उन्होंने क्यों बंद किया है उन्होंने देखा है नो क्या हो उन्होंने पैलकि बहुत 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 शुक्रिया आपका शाजिया फैजान जी और कäreप्टằng वादी पनहा लेते हैं बुर्के के पीछे और साफ तोर पर मुस्लिम स्कॉलर और मुस्लिम समाथ से जुड़ेवें लोगों का इस पर विरोध है उनका साफ कहना है कि ये घटिया सोच वाले शक्स या नेता ही सियासत के लिए इस तरह के बयान बाजी कर सकते हैं बुर्के के पीछे आतंकी नहीं साफ सुत्रे लोग ही होते हैं फेस टू फेस बहाज इतना ही बाकी खबरों के लिए आप बने रहे आन टीवी के साथ सिर्फ खबर के लिए